कक्षा 10वीं के सभी विद्यार्थियों की होने वाली बल्ले बल्ले जैसा वादा किया है आपको अच्छे से अपन पूरा पेपर सोल्व कराएंगे, बढ़िया से कंप्लीट करना, मेहनत करना पड़ता है ना, पूरी चीजें दूंगा 8 A B C D E F तक। बाल गोविंद भगत जो है खेती बाड़ी का काम करते थे। शब्द गुण कितने प्रकार के होते हैं? 3 प्रकार के होते हैं। भोलानाथ किसे देखकर सिसकना भूल गए? अपने साथी बच्चों को खेलता देख। प्रयोगवाद के जनक माने जाते हैं अज्ञेय। सूर सारावली के कवि का क्या नाम है? सूरदास जी है। आपका चौपाई छंद में कितनी मात्राएं होती है? अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? 8 प्रकार के वाक्य होते हैं। सांप को देखते ही बच्चे गिरते पड़ते रोते बिलखते भाग गए थे। तुलसीदास राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि है। महाकाव्य के में जीवन का संपूर्ण चित्रण होगा। छंद 2 प्रकार के होते हैं। बाल गोविंद भगत का बेटा सुस्त तथा बोधा था। और अब है सही जोड़ी। नाटक सम्राट, नाटक सम्राट है जय शंकर प्रसाद। राम वृक्ष बेनीपुरी, राम वृक्ष बेनीपुरी पिता के फूल। परिणामवाचक, परिणामवाचक का आ जाएगा आपका क्रिया का के परिणाम का बोध। हिरोशिमा, हिरोशिमा का आपका जाए रेलगाड़ी पर लिखा हुआ, ठीक है। और वाराणसी उत्तर प्रदेश, ये है आपका जय शंकर प्रसाद का जन्मस्थल। और आवश्यकता से अधिक बड़ा चढ़ाकर कहना आपका अतिशयोक्ति अलंकार का उदाहरण है। एक से अधिक अर्थ है व्यक्त करने वाले शब्दों को हम क्या कहते हैं? उसे कहते हैं अनेकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द। लोकोक्ति, लोकोक्ति या कहावत किसे कहते हैं? ऐसा कथन जो विशेष अर्थ होता है, ऐसा कथन जिसका विशेष अर्थ होता है, जिसका विशेष अर्थ होता है, ठीक है। ड्राइवर कम गाइड का नाम क्या था? जितेन नारगे, ठीक है, यहां पर हो जाएगा जितेन नारगे। शिव का धनुष किसने तोड़ा था? राम ने। भयानक रस का स्थायी भाव, भयानक रस का स्थायी भाव होता है भय। और हजारी प्रसाद द्विवेदी जो है वो छायावाद के लेखक है।
हो गया भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला देखते हैं। राम पढ़ता है, क्या एक ये प्रश्नवाचक वाक्य है? तो ये आपका असत्य रहेगा। सारे देश की आस्थाएं और अंधविश्वास एक से नहीं है, ये भी आपका असत्य है, किताब में बताया गया है ना। हिरोशिमा में परमाणु बम गिरा था, सत्य। ठीक है। निराला बादलों को रिमझिम बरसने के लिए कह रहा है, अरे गज गज के बदलने के बोल रहा हो तो आ जाओ, तोड़ ताड़ दो एक दो डंडा, ये कह रहा था। चौपाई छंद में 24 मात्राएं होती है, तो ये आपका असत्य रहेगा। ठीक है। और ये बाल गोविंद भगत जो ग्रस्त नहीं थे, ये भी आपका असत्य रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब यहाँ से देखिए ये सारे क्वेश्चन है ना आपको 2 या 3 दिन के अंदर अंदर मिल जाएंगे। यदि आप बाद में ये वीडियो देख रहे हैं तो जब तक तो डाल चुका होगा, एक बार प्लेलिस्ट को चेकआउट कर लीजिए। बच्चे लिख रहे हैं कोचिंग में, जैसे लिखा जाएगा ना तुरंत आपके लिए यहाँ पर वीडियो बना दूंगा। यहाँ से देखिए राम वृक्ष बेनीपुरी भदंत आनंद कौशल्यान का साहित्यिक परिचय देना है आपको। मुहावरों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिएगा। अकल पर पत्थर पड़ना, आग बबूला होना, दशानन का समास विग्रह करिए, लाभ हानि। बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं। प्रकृति के इस अनंत और विराट स्वरूप को देखकर लेखिका कैसी अनुभूति होती है। प्रयोगवादी काव्य की कोई दो विशेषताएं बताइए। रीति काल के दो कवियों के नाम और उनकी एक एक रचनाएं लिखिए। मंगलेश डबराल तथा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की काव्यगत विशेषताएं। ठीक है। लक्ष्मण द्वारा वीर योद्धा के संबंध में बताई गई दो विशेषताएं बताइएगा। कवि के अनुसार फसल क्या है। ठीक है। इसके बाद में यहाँ से देखते कि आप ये देखिएगा। ठीक है,
नंबर लाने हैं ना तो वो तो करेंगे कंप्लीट, है ना। अब जिनको भरोसा ही नहीं है भैया उनका कोई उपाय नहीं है ना। यहाँ से देखिए क्वेश्चन नंबर ये 6 है, ये क्वेश्चन नंबर आपका 6 का अथवा है। ये यहाँ पर गांव का सामाजिक संस्कृति का परिवेश आषाढ़ चढ़ते ही उल्लास से क्यों भर जाता है, हो गया। ये क्वेश्चन नंबर 7 है। ये इसका अथवा वाला देख लीजिएगा। राम वृक्ष बेनीपुरी हो गया। ये भाषा शैली, यहाँ से साहित्य में स्थान। इसके बाद में यहाँ से देख सकते हैं आप, हो गया इतना। ये 9वां समास विग्रह, फटाफट स्क्रीनशॉट लेते जाओ क्योंकि समय कम है आपके पास, है ना, फिर याद कब करोगे। ये आपका बच्चे माता पिता के प्रति अपने प्रेम को कैसे अभिव्यक्त करते हैं, ये यहाँ से अथवा है। ये 11वां क्वेश्चन है आपका।
ये इसका अथवा है। मंगरेश डबराल का आपका साहित्य परिचय आने वाला है, ठीक है, इस बार करके जाइएगा थोड़ा सा। ये मंगरेश डबराल हो गया है। देखिए बच्चों है ना, मेरा उद्देश्य क्या है कि आप अच्छे अंक प्राप्त करें, बस आप अच्छे अंक प्राप्त कर लो, यही उद्देश्य है। 6 तरह के पेपर दिए मैंने, यदि 99% बनानी है जिस बच्चे को तो 6 पेपर दे रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए भाई साहब ये रिजल्ट है ना बच्चों का, ये छाती ठोक के कह सकता हूँ कि कोई ये रियल पेपर देख देख के नहीं बनाया है, खास खास चीज़ें बताइए, पर हाँ पढ़ो, ऐसी चीज़ें पढ़ो कि जो परीक्षा में आए। अब वो चीज़ें क्यों पढ़ रहे हो, ये आएगी 100%, मैं बता तो रहा हूँ आपसे, कह रहा हूँ, बस खत्म हो गई, सीधी सी बात है। भाषा हो गई है, ये अलंकार हो गया, छंद हो गया है, ये साहित्य में स्थान। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का है अगला, तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचनाएं देख सकते हैं, अनामिका, परिमल, गीतिका, कुकुरमुत्ता, भाव पक्ष देखिए इनका, ठीक है भैया, कला पक्ष और साहित्य में स्थान भी करके जाइएगा। लक्ष्मण के द्वारा वीर योद्धा के संबंध में बताई गई दो विशेषताएं बताइए, तो वीर कभी भी वीरता का बखान नहीं करते, ठीक है, योद्धा कभी भी विनम्र और धैर्यवान होते हैं, वो कभी भी अभिमान नहीं करते हैं, ठीक है भैया। कवि के अनुसार फसल क्या है। इसके बाद में होली के आसपास प्रकृति में जो परिवर्तन दिखाई देते हैं उन्हें लिखिए। इसके बाद में यहाँ से देखिए कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया है, पाठ्य मुक्तक और गेय मुक्तक में अंतर, वीर रस का स्थायी भाव बताइएगा, सॉरी वीर रस का परिभाषा उदाहरण सहित। क्वेश्चन नंबर 16 में देखिएगा दोहा छंद की प्रति एक मात्राएं लिखनी, यहाँ से देख सकते हैं आप। इसके बाद में ये क्वेश्चन नंबर आपका 17 है, कहानी और उपन्यास में अंतर। यहाँ से क्वेश्चन नंबर 18 देखिएगा, स्क्रीनशॉट लेते जाओ यार, अब तो है ना भैया समय कम है, अब इसमें क्या समझाएं क्या आपको पढ़ाएं, पहले मैंने बहुत पढ़ाया बहुत समझाया, विषय आपको समझ में नहीं आई। बहुत सारे बच्चों को रियल पेपर चाहिए ना, तो लो रियल पेपर और जाके परीक्षा में मिलान कर लेना, ठीक है। किसी के पास भी रियल नहीं है मेरे भाई, बार बार कह रहा हूँ मैं, अभी भी मौका है सुधर जाओ, पछताओगे नहीं तो हाथ पे हाथ धर के वहाँ पर रोना पड़ेगा। जो छाती ठोक के कह रहे ना हाँ रियल पेपर तो हमारे पास आएगा ही सही, आएगा सही, हम फेसबुक पे दे देंगे तो हम टेलीग्राम पे दे देंगे ना, वहाँ दे देंगे ना वहाँ दे देंगे, किसी के पास कुछ नहीं आना, तुम्हारा बाप लगता वहाँ पे बैठा है दे देगा पेपर तुम्हें। ये देखो ठीक है, ये चीज़ें पढ़ो आप तो, जिनको पढ़ना है पढ़िए, जिनको भरोसा नहीं है मत पढ़िए, सीधी सी बात है। मेरा उद्देश्य ये 100 बच्चे चाहिए मेरे को, ऐसे चाहिए जो बिल्कुल टॉप करे बस, और वो छाती ठोक के कहे कि नहीं हम यहाँ पर इस चैनल से पढ़े थे और टॉपर का बने हम, है ना, बस ऐसे बच्चे चाहिए यार भाई। ये हो गया इतना।
यहाँ से लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। लखन जो है ना वो हंसकर कह रहे हैं कि हमें तो सब धनुष प्रिय है, अप्रिय है, दोनों सब धनुष हमारे लिए एक समान है, है ना। का छाती छड़ो लाभु जनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। यानी इससे आपकी ऐसी कौन सी प्रीति है कि गुरुवर आप हम पे बड़ा क्रोध हो रहे हो। तो ये देखिएगा यहाँ से संदर्भ प्रसंग है, ये लक्ष्मण जी परशुराम को मुस्कुराते हुए कहते कि हे देव, हमारे लिए तो छोटे बड़े सभी धनुष समान है, ये पुराना धनुष है, इसको राम जी ने इसे नया समझ कर देखा था तो यहाँ छूते ही टूट गया। अब इसमें राम का कोई दोष नहीं है, आप बिना किसी कारण के क्रोधित हो रहे हो। और लक्ष्मण की यहाँ बात सुनकर परशुराम जी बोलते हैं, दुष्ट, तुमने मेरे क्रोधी स्वभाव के बारे में नहीं सुना है क्या? तुमको बालक जानकर मैं नहीं मार रहा हूँ। हे जड़ बुद्धि, तुम मुझे मुनि मात्र ही मत समझो, ठीक है। और समस्त संसार जानता है कि मैं क्षत्रियों का क्या हूँ, विरोधी हूँ। तो ये यहाँ से आप संदर्भ प्रसंग व्याख्या लिखनी है। ये संदर्भ प्रसंग हो गया, व्याख्या आधा हिस्सा हो गया और आधा हिस्सा ये यहाँ पर है। चलिए ये संदर्भ प्रसंग है, ठीक है, हो गया। और ये आपकी व्याख्या रहेगी, ये भावार्थ मतलब। क्वेश्चन नंबर 21 है, ये लाउड स्पीकर वाला हो गया, ठीक है। इसके बाद में ये अब उसका अथवा रहेगा यहाँ पर, ये आपका 23वां, तो ये तो आपको याद होगा है ना, निबंध तो अच्छे कर लेते विद्यार्थी।